अगर जानकारी अच्छी लगती है तो जानकारी को लाइक कीजिएगा और साथ में RS News चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दवाईएगा ताकि आप भी क्रिकेट की तमाम जानकारियों से अपडेटिट रह सकें दोस्तो अगर आप भी राशिद खान को एक बहतरिन गिंद बाज मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना जी आँ दोस्तो जैसे कि आप सभी को पताई की ICC T20 विश्व कप के सेमी फाइनल दोनों ही खेले जा चुके हैं जहां पर पहले सेमी फाइनल मुकाबले में न्यूजिलेंड टीम को जीत मिली थी और वहीं दूसरे सेमी फाइनल मुकाबले में पाकिस्तान की टीम को हार देने के बाद आउस्टेलिया की टीम ने फाइनल अपनी जगह बनाई जिसके चलते फाइनल में अब आप सभी को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड की टीम आपस में भीड़ती हुई दिखाई देगी हाला कि दोस्तों इसी बीच हम आपको बताएं कि ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच में जो रुमांचक मुकाबला खेला गया सेमी फाइनल दो उस मुकाबले में एक समय पर तो ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान की टीम आसानी से इस मुकाबले को अपने नाम कर लेगी लेकिन दोस्तों किसी को क्या ही पता था कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मैथ्ट्यू वेड अंतिम कुछ ओवरों में 177 रन बनाकर इस मुकाबले को अपने नाम किया जहां पर ऑस्ट्रेलिया ने 5 विकेट के नुकसान पर 177 रनों की पारी खेली और इस दोरान सबसे आदा रन बनाए डेविड बॉंडर ने ऑस्ट्रीला की तरफ से जहां पर 30 गिंदों में उन्होंने 49 रन बनाए तो वही मै 넘 कस 17 गंदों में 40 रन बनाने में कामयाब हो सके और इसे के साथ इंगलेंड की टीम के भार होने के बाद पाकिस्तान की टीम भी अब सेमी फाइनल मुकाबले में अपने प्रदर्शन के बाद भार आनों इससे में इसी के साथ अब धोपानलिस्ट भी हम सभी को मिल चुके है लेकिन इसे बीच हम आपको बताएं कि राशिद खान जो की अफगानिस्तान टीम के खतरनाग गेंदबाज है उनका बड़ा बयान सामने निकल कर आया जहांपर उन्होंने पाकिस्तान की हार पर काफी बड़ी प्रतिकिर्या देते हुए भारत के लिए भी कुछ का है जी हां दोस्तों आपर राशिद खान का कहना है कि जो काम हम नहीं कर सके वो काम पाकिस्तान के खिलाफ और बड़ा दिखाई दे रहा था जहां पर गेंदबाजी में पाकिस्तानी गेंदबाजों की कमी के चलते पर आश्टेलिया की टीम ने उसका फायदा उठाया और इस मु दर्शक पाकिस्तान की हार को चीख उसी सुविकार करना चाहेंगे और क्योंकि पाकिस्तान की ही वज़े से भारत और अफगानिस्तान की टीम सेमी फैनल मुकाबले से भार हुई थी हाला कि पाकिस्तान ने पूरे ही टी-टॉंटी विश्वकप 2021 में काफी बहतरी प्रदेशन किया और वो एक strong team बनकर भार निकली है तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर राशित खान ने काफी बड़ी पृतिकिर रहा दी और साथ में उन्होंने पाकिस्तानी टीम को थोड़ा ट्रूल भी किया भारति एक धर्शकों के साथ मिला अब विचा निचे कमेट करके जरूर बताईएगा अब को दिखाएगी जानकारी पसंद आई होगी वीडियो चलगा तो वीडियो को लाइक करना साथ में चानल को सबस्क्राइब करना जिससे की जो आगे अपडेट होगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहें तो मिलेंगे अगले को रिसी जानकारी वे तब तक के लिए जै हिंद जै भारत